अच्छा है कि डेरी खुल गया है इससे हम लोग को बहुत लाब है अब उससे मुनाफ़ा हो रहा है कि दसर पर अपना बच भी रहा है गाय खाय भी रही है और लोग भी खा रहे हैं दूद भुक्तान तो समय से मिल जा रहा है चवदरी को पेमेंट हो जाता है डेर बिलकुल खाते में चला जाता है 50 पर सा हो या 5 पर सा हो सब सब खाते में ही जाता है और सबी चीजों का बंदोबस्त उस पैसे से अठाब आते हैं उत्तर प्रदेश में चंदौली जिला मुख्याले से 25 किलो मीटर पूर्व एक छोटा सा गाउं है मानिक पूर्सानी इस गाउं में पशुपालक किसानों के जीवन में दूर डेरी सकरात्मक बदलाव की इबारत लिख रही है गाउं में डेरी के खुल जाने से ग्रामीडों को घर बैठे रोजगार के अवसर मिल रहे हैं आमदनी होने से महिलाएं भी पशुपालन में सैयोग कर रही है डेरी पर रोजाना दोसु किसानों दौरा 550 से 600 लिटर दूद लाया जाता है और आमदनी का ठोस जरिया मिलने से ग्रामीर दुधारू पश्यों की संख्या बढ़ा कर दूद उत्पादन बढ़ाना चाहते हैं पहले जैसे कि गाय का दूद हम लोग पल्टहारे को देती थी तर उसमें क्या होता है कि वो 20 रुपया 22 रुपया दूई ले जाते थी समय से पैसा नहीं देते थी कि भीसान एक पर हमें उन्ह缺 लेका हैं कि डेरी में ठाइड करने मंड़ीच के जानन हिसान फिर में लिपूरी टेर्य है कि यह इसन उनने महनने डेरे, फिरमप्रियों कि वो 40ुप लीटर ले रहा है उनने मुक्नलम, में आ रहा है इस से घर का काम हो जा रहा है और गाय का जैसे पशुवाहार है उसको उसके खाने पीने की बेवस्था है वो हम लोग कर लेते हैं उनके लिए डाक्टरों की 24 घंटा बेवस्था है जो कि उनकी अच्छी ट्रीटमेंट काम फीस में की जाती है पहले जो गाय दो तीन लिटर देती थी वो लगभग रासन में रासन बैलेंसिंग और फार्म में एजिजमेंट जो है और मिनल पाड़र और समय से डिवार्मी करवाना ए सारी चीजों के वज़े से मतलब जो तीन लिटर वाली है और पांच लिटर पर चली गई है मतलब जो जल्दी एक मतलब काफी समय तक चल रही है यहां देने पर पसु को जो है पालन एक खरी बाटू राने पर लड़की लड़कों को जो है पढ़ाने लिखाने में या काम में बाटू काम दे रहा है और यह देखते हुए कि मतलब जैसे जो लोग बाहर कमानी के लिए दोड़ते थे आज जाने के वज़ा से अब घर पर ही मतलब अपना पसु पालन करके अपना कमाई कर ले रहे हैं और वहां से आने के बाद यहां देखे हैं कि हमारे गाव में डेरी खुर गया था और अच्छा खासा जो गाव के बटहरा या दुधार जो दूद ने जाते थे उससे अच्छा जो है और दूद का हिसाब देरी पाके हमको मिलने दगा और वहां पर जाने के बाद अच्छा हमको पैसा का इंकम का सुर्थ मिर गया यह वी सीव की वज़ा से हम अपना भाइस गुरू में कमंदी सिस्थी की वज़ा से हम यहीं पर उप पालकों को दूद की बढ़ाने के लिए लोन की बवस्ता की गई है जो असान पक्रिया में दी जाती है जिससे वह अपना दूद बढ़ा सकते हैं और अपने इंकम बढ़ा सकते हैं समय समय पर जो खाद बीज और और चीजें की किशानी में हमें आवश्यक्ता पड़ती है तो यह दूद के पैसे से हम समय समय पर खाद, बीज, किटनाशक और सभी चीजों का बंदोबस्त उस पैसे से कर पाते हैं इससे हमारे खेती में दुख्द ब्यवसाय से सपोर्ट मिलता है दो काम तो हमारा पुराना चल रहा है इसके पहले मेरे पिता जी कर रहे हैं हम भी कम से कम 15-16 सालों से कर रहा है लेकिन अब जब से डेरी गाउं में आ गई है अब दो दुधियों को मिल नहीं रहा है अब दुध जब नहीं मिलेगा गाउं से कलक्का नहीं हो पाएगा तो कितना दुध अपने उत्पादन करके देंगे कोई अन्या काम के बारे में स्विज़ना पड़ेगा चुकि अब यह चलने वाला है नहीं है